Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज की इस एजुकेशनल वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ के एसएसटी के चैप्टर constitutional design. ये स्टूडेंट्स इस चैप्टर का पार्ट टू वीडियो है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा बच्चों हमने क्लास नाइन के सीबीएसई के बाकी स्टेट बोर्ड्स के बहुत से अलग अलग चैप्टर्स का स्टडी मटेरियल हमारे अपने चैनल पे अपलोड किया है, उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं जहां से हमने पार्ट वन में छोड़ा था, making of the Indian constitution. पहले हमने साउथ अफ्रीका के बारे में पढ़ा, नेल्सन मंडेला के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। साउथ अफ्रीका की तरह इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन भी बहुत मुश्किल सिचुएशन में बनाया गया था। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाना एक बहुत ही आ, मुश्किल काम था, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी और डाइवर्स नेशन है। डाइवर्स का मतलब इंडिया में अलग अलग तरह के कल्चर, रिलीजन, ठीक है, ड्रेसिंग स्टाइल वाले लोग रहते हैं। इन सारे लोगों के लिए एक यूनिफॉर्म कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, एक जैसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाना एक बड़ा मुश्किल का काम था। उस वक्त जो लोगों के देश के लोग थे वो सब्जेक्ट्स से सिटीजन्स बनने की राह पे थे। सब्जेक्ट्स का मतलब पहले वो किसी न किसी किंग के अंडर होते थे, अब वो एक डेमोक्रेसी के अंडर होंगे। जब हम किसी किंग के किसी ऐसी कंट्री में रहते हैं जहां किंग या क्वीन होती हो तो वहां पे हमें सब्जेक्ट्स कहा जाता है। और जब हम किसी ऐसे देश में रहते हैं जहां डेमोक्रेसी हो, रिपब्लिक हो जो देश, तो उसे कहा उन्हें कहा जाता है सिटीजन्स। वहां रहने वाले को सिटीजन्स या नागरिक कहा जाता है। कंट्री जो है वो इंडिया जो कंट्री है वो बनी थी पार्टीशन के बाद। पार्टीशन हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान दो देश बने थे। रिलीजियस डिफरेंसेस के बेस पे दो देश बनाए गए थे, ठीक है। मुस्लिम्स को पाकिस्तान वाला एरिया अलॉट किया गया था और हिंदूज को इंडिया वाला एरिया अलॉट किया गया था। ये जो एक्सपीरियंस था पार्टीशन का, ये काफ़ी ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस था, यानी काफ़ी दर्द देने वाला, दुख देने वाला एक्सपीरियंस था इंडिया के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी। दोनों तरफ के लोगों ने बहुत कुछ खोया। लगभग दस लाख लोग इंडिया और पाकिस्तान के लगभग दो दस लाख लोग इस हिंसा में, पार्टीशन के दौरान, विभाजन के दौरान जो लड़ाई झगड़े हुए, जो दंगे भड़के, उनमें लगभग दस लाख लोग मारे गए इंडिया और पाकिस्तान के मिला के। एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, ब्रिटिश ने ब्रिटिशर्स ने एक और प्रॉब्लम छोड़ के गए थे, क्या कि जो प्रिंसली स्टेट्स थे इंडिया में, आई थिंक 500 के आसपास उस वक्त प्रिंसली स्टेट्स थे, उन प्रिंसली स्टेट्स को ब्रिटिशर्स फ्री कर गए थे। फ्री का मतलब कि आप चाहें तो इंडिया का पार्ट बन जाएं, आप चाहें तो पाकिस्तान का पार्ट बन जाएं, जो आपकी मर्जी आप वैसे कर सकते हैं, ठीक है, या फिर अगर आप चाहें तो आप आज़ाद भी रह सकते हैं। तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम थी कि कोई यूनिफॉर्मिटी, कोई मतलब रूल नहीं बना के गई ब्रिटिशर्स जाने से पहले, इंडिया को आज़ाद करने से पहले। प्रिंसली स्टेट्स का जो मर्जर हुआ इंडिया में या किसी पाकिस्तान में, वो काफ़ी मुश्किल था, काफ़ी मुश्किल काम था। जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था देश का भविष्य सिक्योर या सुरक्षित नहीं लग रहा था जैसा कि आज हमें लगता है। आज हमें पता है एज इंडियन की हमें कुछ फंडामेंटल राइट्स प्राप्त हैं, हम आज़ादी से अपना काम कर सकते हैं, अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है, बिना किसी प्रॉब्लम के रह सकते हैं। तो इस तरह की सिचुएशन उस वक्त नहीं थी। जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले थे उनके मन में बहुत सारी एंग्जाइटीज थी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स पता थी उनको कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में आने वाली हैं, बहुत सी प्रॉब्लम्स के बारे में। द पाथ टू कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान बनाने की तरफ, कानून बनाने की तरफ हम कैसे आगे बढ़े। इतने सारी डिफिकल्टीज होने के बावजूद भी इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों के पास एक फायदा भी था, एक एडवांटेज भी था। साउथ अफ्रीका से अलग उनको एक कंसेंसस, कंसेंसस क्रिएट नहीं करना था कि डेमोक्रेटिक इंडिया, जो डेमोक्रेटिक इंडिया होगी वो किस तरह की दिखेगी। क्योंकि देखो साउथ अफ्रीका और इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में आ, दोनों में प्रॉब्लम्स तो थी, लेकिन साउथ अफ्रीका में वाइट पीपल वहाँ के जैसे सिटीजन्स बन गए थे, वहाँ पे आके रहने लगे थे, बहुत से वाइट पीपल साउथ अफ्रीका में आके रहने लगे थे। तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में कि जो वाइट लोग साउथ अफ्रीकन्स बन चुके हैं उनको कैसे डील किया जाए। इंडिया के साथ कम से कम ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। इंडिया में जो ज़्यादातर much of this consensus had evolved through the freedom struggle. जब हम आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे तभी ये बातें क्लियर हो गई थी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मेन मेन पॉइंट्स क्या होंगे, इंडिया फ्रीडम के बाद किस तरह की कंट्री बनने की तरफ बढ़ेगा। उसी वक्त, उस वक्त के जो लीडर्स थे, बड़े-बड़े लीडर्स थे, उस वक्त के जो सब्जेक्ट्स थे, उस वक्त के जो लोग थे, उन सब के दिमाग में क्लियर था कि जब इंडिया ब्रिटेन से आज़ाद होगी तब इस तरह का एक कंट्री बनेगा। किस तरह का कंट्री बनेगा? जहां पे सबको बराबर अधिकार मिलेगा, जहां पे वोट डाल के लोग अपने लीडर को चुन पाएंगे। तो ये कुछ बातें पहले से क्लियर थी लोगों के दिमाग में। हमारी नेशनल मूवमेंट जो थी, हमारा जो आज़ादी की लड़ाई थी, वो सिर्फ एक स्ट्रगल ही नहीं थी ब्रिटिशर्स के खिलाफ, विदेशी ताकत के खिलाफ एक लड़ाई ही नहीं थी, बल्कि ये हमारे कंट्री को रिजुविनेट कराने के लिए, यानी दोबारा जीवित करने के लिए, दोबारा हमारे जो, आ, हमारी जो विरासत है उसको दोबारा जगाने के लिए भी एक लड़ाई थी ये। हमारी सोसाइटी और पॉलिटिक्स को भी चेंज करने के लिए ये एक स्ट्रगल था। यानी हमने सिर्फ स्ट्रगल ब्रिटिशर्स के खिलाफ ही नहीं किया, हमने अपनी सोसाइटी को चेंज करने के लिए, अपनी कंट्री को दोबारा पहले जैसा बनाने के लिए, पॉलिटिक्स में बहुत से चेंजेस करने के लिए भी स्ट्रगल किया। बहुत से शार्प डिफरेंसेस थे फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान कि इंडिया इंडिपेंडेंस के बाद किस तरह का जो है नेशन बनना चाहिए। इस तरह के डिफरेंसेस आज भी, मतलब डिफरेंसेस का मतलब कुछ लोग सो, सोचते थे कि इंडिया ऐसा बनना चाहिए, ये रूल होना चाहिए, कुछ सोचते थे कि इस तरह का रूल होना चाहिए। तो सबकी विचारधाराएँ अलग-अलग थी। आज भी विचारधारा में डिफरेंसेस तो मिलते ही हैं, जैसे कि अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज में, अलग-अलग लीडर्स में, वोटर्स में अलग-अलग ओपिनियंस मिलते हैं, तो उस वक्त भी हुआ करते थे। लेकिन फिर भी कुछ बेसिक आइडियाज थे जो सबको पसंद आए। कुछ बेसिक आइडियाज ऐसे थे जो सबको पसंद आए और सब ये मानते थे कि अगर इंडिया को पीसफुली प्रोग्रेस करना है तो ये तो करना ही पड़ेगा। 1928 की बात करें तो मोतीलाल नेहरू और आठ दूसरे कांग्रेस लीडर्स ने इंडिया में के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था उन्होंने। 1931 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का कराची में एक सेशन हुआ, मीटिंग हुई इंडियन नेशनल कांग्रेस की, और उस वक्त चर्चा की गई उस सेशन में कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन किस तरह का होना चाहिए। उस वक्त क्लियर कर दिया गया था कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में universal adult franchise, right to freedom and equality, protecting the right of minorities, ये सबको जगह मिलेगी। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब 18 साल से ऊपर के हर व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार होगा और हर वोट की वैल्यू भी बराबर होगी। ये यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है। Right to freedom and equality, India में रहने वाले सारे सिटीजन्स को आजादी से रहने का हक मिलेगा और सबको बराबर, कानून के सामने सब बराबर होंगे। और जो माइनॉरिटीज हैं इंडिया में, जैसे मुस्लिम्स हैं, सिख्स हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन में बनाए जाएँगे। ऐसा उस सेशन में डिस्कस हुआ था। Thus, some basic values were accepted by all leaders much before Constituent Assembly met to deliberate on the Constitution. Constituent Assembly की मीटिंग से काफी पहले ही, कई साल पहले ही डिसाइड हो चुका था, कुछ बेसिक चीजें, बेसिक चीजें पहले ही डिसाइड हो चुकी थी। The familiarity with the political constitutions of the colonial rule also helped develop an agreement over the institutional design. जो कॉलोनियल रूल के वक्त जिस तरीके से देश को चलाया जाता था और एक डेमोक्रेटिक कंट्री को जिस तरीके से चलाया जाता है, उस चीज में काफी चीजें एक जैसी थी। यानी ब्रिटिशर्स ने बहुत सारी इंस्टीट्यूशंस इस तरीके से बनाए थे, जैसे सुप्रीम कोर्ट वगैरह बनाया था उन्होंने, ठीक है, तो बहुत से इंस्टीट्यूशंस उन्होंने इस तरीके के बनाए थे कि जो एक इंडिपेंडेंट डेमोक्रेटिक कंट्री में होने चाहिए। तो इसीलिए ब्रिटिशर्स के इस तरह के कानून लगाने का भी हमें कुछ फायदा मिला। The British rule had given voting rights only to a few. British rule के वक्त कुछ लोगों को ही वोटिंग राइट्स थे। On that, that basis the British had introduced very weak legislatures. इसीलिए ब्रिटिशर्स ने जो लेजिस्लेचर्स बनाई, जो संसद वगैरह बनाई, जो सभाएँ बनाई, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा जो बनाई, वो काफी कमजोर थी, क्योंकि लोगों के पास, सबके पास वोटिंग राइट नहीं थे। इलेक्शंस 1937 में हुए थे प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स के और मिनिस्ट्रीज के सारी इंडिया में। लेकिन उस वक्त बनाई गई सरकारें, उस ब्रिटिश इंडिया में बनाई गई सरकारें पूरी तरीके से डेमोक्रेटिक नहीं कही जा सकती। लेकिन फिर भी लेजिस्लेटिव इंस्टीट्यूशंस बनाने का, वोट डालने का, लीडर चुनने का कुछ एक्सपीरियंस इंडियंस को आज़ादी से पहले भी हो गया था और उनको पहले से पता था कि अगर हम वोट डाल के अपना लीडर चुनते हैं तो ये ज़्यादा यूजफुल रहता है देश के लिए। इसके अलावा इंडिया ने डिसाइड किया कि हम अपने खुद के इंस्टीट्यूशंस बनाएँगे आज़ादी के बाद। उनको हेल्प कैसे मिली कि जैसे कोर्ट्स बनाने थे उनको, जजेस का सिस्टम बनाना था, पुलिस बनानी थी, मेट्रोपॉलिटन सिटीज के लिए डेवलपमेंटल अथॉरिटीज बनानी थी। तो ये सारे काम ब्रिटिशर्स ने शुरू कर दिए थे, इसलिए इनको आगे बढ़ाना एक इंडिपेंडेंट इंडिया के लिए थोड़ा सा आसान हो गया था। इसीलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बहुत सारे प्रोसीजर्स, बहुत सारी इंस्टीट्यूशनल डिटेल्स कॉलोनियल रूल से भी ली। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में जो ब्रिटिश इंडिया में एनेक्ट किया गया था, वहाँ से भी बहुत सारी चीजें इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल की गई थी। कई साल तक लगातार सोचने के बाद, डिस्कशंस करने के बाद इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया गया और इसका हमें बेनिफिट भी मिला। लगातार जो डिस्कशंस हुए, डेलिब्रेशंस हुए, अलग-अलग लोगों ने अपने विचार रखे, ओपिनियंस रखे, इसका फायदा भी मिला हमें। हमारे लीडर्स जो थे उन्होंने दूसरे देशों के एग्जाम्पल से सीखा, लेकिन उन्होंने दूसरे देशों को एज इट इज कॉपी करने से बचाया खुद को। बहुत से हमारे लीडर्स फ्रेंच रेवोल्यूशन से इंस्पायर्ड थे, ब्रिटेन की पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से इंस्पायर्ड थे, rights of the citizens US के कॉन्स्टिट्यूशन से भी इंस्पायर्ड थे। तो इंडिया में बहुत सारे अलग-अलग देशों की अच्छाइयों को जोड़ के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था। सोशलिस्ट रेवोल्यूशन जो रशिया में हुआ, उसने भी बहुत से इंडियंस को इंस्पायर किया कि एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जहाँ पे सोशली और इकोनॉमिकली सब बराबर हों। लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ इमिटेट यानी कुछ कॉपी नहीं किया। इंडिया में सिनेरियो को देखते हुए, इंडिया में एग्जिस्टिंग कंडीशंस को देखते हुए, इंडिया की पॉसिबिलिटीज को देखते हुए उन्होंने इन चीज़ों को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया। हर एक स्टेप पे जब भी उनको कोई चीज़ पसंद आती, फ्रांस की, ब्रिटेन की, यूएस की, रशिया की, तो पहले क्वेश्चन करते कि क्या ये कंडीशन हमारे देश में सूट करेगी। तो इन सारे फैक्टर्स में लगातार डिस्कशंस और डेलिब्रेशंस करने के बाद ही इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया गया। आगे हम बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, यानी जिस ग्रुप ने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया उन्हें कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली।
कौन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाले थे? आज हम उन लीडर्स का एक ब्रीफ स्केच हमारे सामने हमारे सामने होगा इस लेसन के थ्रू। देखिए, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसको बनाने का काम कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को दिया गया था, यानी इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कुछ लोगों को रखा गया था, एक ग्रुप ऑफ पीपल को रखा गया था who were elected, और इन लोगों को चुना गया था, वोट डाल के चुना गया था इनको। जुलाई 1946 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के चुनाव हुए। इसकी पहली मीटिंग दिसंबर 1946 में हुई। उसके तुरंत बाद कंट्री को इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड कर दिया गया। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के भी दो पार्ट कर दिए गए, एक तो इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली और एक पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जिसने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया था उसमें 299 मेंबर्स थे और इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन 26 नवंबर 1949 को बनके तैयार हो गया था, लेकिन इसको लागू किया गया था 26 जनवरी 1950। तो दोनों फर्क हैं। Indian constitution was adopted on 26 November but it came into effect on, it was enacted on 26 January 1950। 26 जनवरी को इसीलिए हम रिपब्लिक डे के तौर पे सेलिब्रेट करते हैं पूरे कंट्री में। ठीक है, आगे आता है, आज भी हम उस कॉन्स्टिट्यूशन को क्यों मानते हैं जो 60 साल पहले कुछ ग्रुप ऑफ पीपल ने बनाया था। देखिए, एक रीजन तो हमें पहले से ऊपर से पता है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में सिर्फ उसके मेंबर्स का ही नजरिया नहीं है, उस वक्त बहुत से लोगों से कंसेंसस लिया गया, उनकी राय मांगी गई। बहुत से जो दुनिया के अलग-अलग देश थे उनको अपना कॉन्स्टिट्यूशन दोबारा लिखना पड़ा, क्योंकि जो रूल्स शुरू में बनाए गए उन देशों में वो ज्यादातर सोशल ग्रुप्स को और पॉलिटिकल पार्टीज को पसंद नहीं आए। कुछ कंट्रीज में कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ एक पीस ऑफ पेपर है, वहां पे असल में कॉन्स्टिट्यूशन को कोई फॉलो नहीं करता। ठीक है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन का जो एक्सपीरियंस मिला अलग-अलग देशों से वो अलग-अलग था। अलग-अलग देशों में कॉन्स्टिट्यूशन के मामले मायने अलग-अलग थे। किसी देश में सजा बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, किसी में कुछ ज़्यादा ही लीनियंट है, किसी देश में कॉन्स्टिट्यूएंट को बहुत ज़्यादा हार्डली फॉलो करवाया जाता है, किसी देश में लीनियंसी इतनी ज़्यादा है कि वहाँ के लोग कॉन्स्टिट्यूशन को मानते ही नहीं है। ठीक है, तो लगभग 50 सालों से अलग-अलग ग्रुप्स ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कई पॉइंट्स को, कई प्रोविजंस को क्वेश्चन किया है कि ये चीज़ गलत है, ये चीज़ गलत है, ये चीज़ गलत है, ऐसी बातें हुई हैं। लेकिन किसी भी बड़े सोशल ग्रुप या पॉलिटिकल पार्टी ने कभी भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की लेजिटिमेसी को क्वेश्चन नहीं किया। यानी आज तक कभी ये सवाल सामने नहीं आया कि किसी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने या किसी बड़े group of social social group of people ने यह कहा हो कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन पूरे तरीके से दोबारा बनाया जाना चाहिए। ऐसा क्वेश्चन कभी इंडिपेंडेंट इंडिया में खड़ा ही नहीं हुआ। तो ये एक अचीवमेंट है हमारे देश की जो बाकी देश अचीव नहीं कर पाए।
बहुत से देशों को अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करने पड़े, बड़े बड़े बदलाव करने पड़े, क्योंकि वहाँ रहने वाले लोगों को उसमें, उस पर आपत्ति थी। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं हुआ। इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस हुए हैं, अमेंडमेंट्स हुई हैं, लेकिन लार्जली जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हर एक देश का नागरिक एक्सेप्ट करता है, मानता है। कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करने का दूसरा कारण यह था कि constituent assembly people of India को रिप्रेजेंट करती थी। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इंडिया के अलग अलग रिलीजन्स, अलग अलग कास्ट्स, अलग अलग क्रीड, रेस, कलर, रीजन्स से लोग हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में शामिल थे। देश भर के अलग अलग हिस्सों से अलग अलग जाति, धर्म, मत, संप्रदाय वाले लोग जो हैं हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का हिस्सा थे। इसीलिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी वो पीपल ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी। उस वक्त यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज तो नहीं था, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को सारे लोगों ने वोट डाल के नहीं चुना। इसको उस वक्त के जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स के मेंबर्स थे, उस वक्त के जो चुने हुए लीडर्स थे, उनमें से वोट डाल के चुना गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को। इसका मतलब देश के अलग अलग रीजन्स में से मेंबर्स थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, यानी इंडिया के हर हिस्से को रिप्रेजेंटेशन मिला हुआ था, भागीदारी मिली हुई थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ज्यादातर members national Indian National Congress के थे, वही पार्टी जिसने हमारे फ्रीडम स्ट्रगल को हेड किया था। लेकिन कांग्रेस में भी जो लोग थे उनके ओपिनियंस, उनके पॉलिटिकल ग्रुप्स अलग अलग थे। असेंबली में, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहुत सारे ऐसे मेंबर्स भी थे जो कांग्रेस की विचारधारा को, कांग्रेस के ओपिनियंस को नहीं मानते थे। सोशल टर्म्स में भी असेंबली में अलग अलग लैंग्वेज ग्रुप से अलग अलग भाषाएँ बोलने वाले, अलग अलग कास्ट, क्लास, रिलीजन, ऑक्यूपेशन वाले लोग शामिल थे। अगर constituent assembly universal adult franchise के तरीके से भी इलेक्ट की जाती, यानी पूरी इंडिया से वोटिंग भी करवाई जाती, तब भी इसकी इसकी कॉम्पोजिशन में ज्यादा फर्क नहीं आता, तब भी इसके मेंबर्स में ज्यादा फर्क नहीं आने वाला था। आखिरकार जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने काम किया, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन को एक बहुत बढ़िया सेंसिटिव उन्होंने सेंसिटिविटी उन्होंने दी। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने काफी सिस्टमेटिकली, ओपनली और कंसेंसुअल मैनर में काम किया। पहले कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स डिसाइड किए गए और सबने उसके ऊपर एग्री किया। फिर एक ड्राफ्टिंग कमेटी जिसके चेयरमैन थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का एक ड्राफ्ट तैयार किया ताकि उसके ऊपर डिस्कशंस की जा सके मेंबर्स के साथ। कई राउंड्स हुए, बहुत ही थोरो डिस्कशन हुई, कई राउंड्स हुए डिस्कशन के ड्राफ्ट, कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्ट के ऊपर। पहले ड्राफ्ट बनाया गया, यानी पहले कॉन्स्टिट्यूशन की रूपरेखा तैयार की गई और उस ड्राफ्ट को डिस्कस किया गया लोगों के साथ, क्लॉज बाय क्लॉज, एक एक पॉइंट को। लगभग 2000 सुधार किए गए, 2000 चेंजेस किए गए कॉन्स्टिट्यूशन को कंसीडर करने से पहले उसमें।
एक सौ वन हंड्रेड फोर्टीन डेज तक, 114 डेज ऐसे थे जब तीन साल के दौरान 114 टाइम्स जो मेंबर्स थे वो एक दूसरे से मिले, डिस्कशंस वगैरह हुई। Every document presented and every word spoken in the Constituent Assembly has been recorded and preserved. Constituent Assembly की मीटिंग्स में जो भी प्रोसीडिंग्स हुए थे आज भी वो प्रिजर्व्ड हैं, आज भी वो बचा के रखे गए हैं। उनको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स कहा जाता है। जब प्रिंट किए गए तो इन डिबेट्स के 12 वॉल्यूम्स बने, 12 बड़े-बड़े बुक्स बने, आप ये कह सकते हैं। इन डिबेट्स से हमें पता चलता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस लिखे गए हैं उन सब के पीछे कोई ना कोई रैशनल है, कोई ना कोई थिंकिंग है, कोई ना कोई बेसिस है उनका। और ये सारे जो प्रोविजंस बनाए गए ये इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करने के लिए, समझाने के लिए बनाए गए थे। आगे आता है guiding values of Indian constitution. Indian constitution की गाइडिंग वैल्यूज क्या-क्या थी? तो स्टूडेंट्स इस 2.4 सबसेक्शन पे आने से पहले यहाँ पे साइड में कुछ, अ, पिक्चर्स के जरिए बताया गया कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स के बारे में। बलदेव सिंह जी जैसे हरियाणा में पैदा हुए थे, ठीक है, पांथिक अकाली पार्टी पंजाब असेंबली से बिलोंग करते थे, कांग्रेस में भी एक नॉमिनी रहे हैं, डिफेंस मिनिस्टर रहे हैं यूनियन कैबिनेट में इलेक्शन के बाद बलदेव सिंह जी। ऐसे ही दुर्गाबाई देशमुख, ठीक है, एच सी मुखर्जी, जयपाल सिंह, राजेंद्र प्रसाद, ये हमारे चेयरमैन थे, राजेंद्र प्रसाद जी हमारे चेयरमैन थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। टी टी कृष्णमाचारी, अब्दुल कलाम आज़ाद, वल्लभ भाई, जवाहर भाई पटेल, ये सारे मेंबर्स थे जो जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। इस बुक में हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत से प्रोविजंस को डिस्कस करेंगे। अब हम पढ़ते हैं फिलोसफी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. भाई हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फिलोसफी क्या है, थिंकिंग क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। दो तरीके से हम ये काम कर सकते हैं। पहली बात तो हम अपने मेजर लीडर्स के, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों के मेजर लीडर्स के व्यूज पढ़ सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में उन्होंने क्या कहा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन अगर खुद अपनी फिलोसफी हमें बताए तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा। This is what the preamble to the constitution does. इसीलिए ज्यादातर कंट्रीज ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने से पहले सबसे फर्स्ट पेज को प्रियम्बल कहा जाता है, क्योंकि प्रियम्बल जो होता है किसी भी देश के कॉन्स्टिट्यूशन का, वो उस देश के कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा होती है। प्रियम्बल पढ़ने से हम उस देश के बारे में बहुत सारी बड़ी-बड़ी जानकारियां हासिल कर लेते हैं। ठीक है, प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का एक तरीके से जो बोलते हैं रिप्रेजेंटेशन होता है कॉन्स्टिट्यूशन का, शॉर्ट रिप्रेजेंटेशन होता है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो एक एक करके पढ़ते हैं हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। The dream and the promise, सपना क्या था भारत के लोगों का और क्या प्रॉमिस किया गया था उनसे।
महात्मा गांधी का नाम कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स में नहीं था, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर नहीं थे, लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे मेंबर्स थे जो उनके विजन को फॉलो करने वाले थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। सालों पहले यंग इंडिया मैगजीन में 1931 में उन्होंने बताया था कि वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को किस रूप में देखते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के से क्या चाहते हैं। जैसे क्या कहा था उन्होंने इस यंग इंडिया मैगजीन में, मैं एक ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए आगे बढ़ाना चाहता हूँ देश को जिससे इंडिया में सारा थ्रेल्डम, सारी पैट्रोनेज जो रूलर्स से, अ, मिलती थी हमें, थ्रेल्डम और पैट्रोनेज, उसको सारे को बंद कर दिया जाए। एक ऐसी इंडिया जिसमें सबसे गरीब को भी ये लगे कि उसकी एक वॉइस है, उसके पास एक आवाज है, उसको भी इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में भागीदारी मिली हुई है। एक ऐसा इंडिया जिसमें कोई भी हाई क्लास या लो क्लास नहीं होगा, कानून के सामने सब बराबर होंगे। एक ऐसा इंडिया जिसमें अलग-अलग कम्युनिटीज आपस में सद्भावना से रहेंगी, हार्मनी से रहेंगी। एक ऐसा इंडिया जिसमें अनटचेबिलिटी, छुआछूत के लिए कोई जगह नहीं होगी, जिसमें ड्रग्स के लिए, नशों के लिए कोई जगह नहीं होगी, मेन और विमेन को सबको बराबर राइट्स मिलेंगे। I shall be satisfied with nothing else, मुझे कुछ और नहीं चाहिए, मुझे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से यही चाहिए। साइड में कुछ और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के बारे में बताया गया, कन्हैयालाल, मणिकलाल मुंशी, भीमराव रामजी अंबेडकर जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, एसपी मुखर्जी के नाम से जिनको जाना जाता है, जवाहरलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू, सोमनाथ लाहिरी, ये मेन मेंबर्स थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, जो 299 मेंबर्स में से कुछ प्रोमिनेंट मेंबर्स थे ये। आगे देखिए, इंडिया का जो ड्रीम था वो था कि इनइक्वालिटी को, इनइक्वालिटी को, असमानता को खत्म करना। डॉक्टर अंबेडकर भी इस बात पे जोर देते थे कि इनइक्वालिटी को तो खत्म करना ही चाहिए। उन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। लेकिन इनइक्वालिटीज को दूर कैसे किया जाए, इस बात को लेके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमर्स में मतभेद थे, कुछ ओपिनियंस में डिफरेंसेस थे, लेकिन डेलिब्रेशंस के थ्रू, डिस्कशंस के थ्रू उन्होंने इन डिफरेंसेस को रिजॉल्व किया। वो अक्सर महात्मा गांधी को और उनके विजन को क्रिटिसाइज करते थे। कौन? Doctor Bhimrao Ambedkar. In his concluding speech to the Constituent Assembly he stated his anxiety very clearly. जब उन्होंने अपना लास्ट कंक्लूजन स्पीच दिया, कंक्लूडिंग स्पीच दिया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, तब उन्होंने अपनी एंजाइटी को बहुत क्लियरली रखा था सबके सामने। क्या कहा था उन्होंने? On the twenty sixth of January 1950 we are going to enter a life of contradictions. 26 जनवरी 1950 को हम एक कॉन्ट्राडिक्शंस की, कॉन्ट्राडिक्शंस की यानी जो हम सोचते हैं उससे अलग काफी ठीक है, काफी विपरीत परिस्थिति में हम घुसने वाले हैं। पॉलिटिक्स में हमारे पास इक्वलिटी होगी, लेकिन सोशल और इकोनॉमिक लाइफ में हमारे पास इनइक्वालिटी होगी अभी भी। पॉलिटिक्स में will be recognising the principle of one man one vote and one vote one value. Politics में, पॉलिटिकली इंडिया में हर एक को एक वोट मिलेगा और हर एक के वोट का वैल्यू भी बराबर होगा। हमारी सोशल और इकोनॉमिक लाइफ में, हमारे सोशल और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर में हम फिर भी उस इनइक्वालिटी को फेस करेंगे और हमें वन मैन वन वैल्यू का अधिकार अभी नहीं, अभी जल्दी नहीं मिलने वाला। How long shall we continue to live this life of contradictions? कब तक हम ऐसी जिंदगी जीते रहेंगे जहां हमारे देश का संविधान कुछ और कहता है और रियल लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ और देखने को मिलता है। How long shall we continue to deny equality in social and economic life? हमारी सोशल लाइफ में, इकोनॉमिक लाइफ में जो इक्वालिटी नहीं है उसको कब तक हम डिनाई करते रहेंगे, कब तक हम उसको नजरअंदाज करते रहेंगे। If we continue to deny it for long, we will be, will do so only by putting our political democracy in peril. अगर हम बहुत लंबे टाइम तक ऐसा करते हैं तो हम अपनी डेमोक्रेसी को खतरे में डाल रहे हैं, दर्द में डाल रहे हैं। अब हम पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की तरफ मुड़ते हैं, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को स्पीच दिया था 15 अगस्त 1947 को रात को 12 बजे, at the stroke of midnight hour, यानी रात को 12 बजे। इस स्पीच को ट्रिस्ट विद डेस्टिनी के नाम से जाना जाता है। Long years ago we made a tryst with destiny and now the time comes when we shall redeem our pledge, not wholly or in fully measure but very substantially. बहुत सालों पहले हमने डेस्टिनी के साथ एक समझौता किया था, एक ट्रिस्ट किया था। अब हम, अब वो टाइम आ चुका है कि हम अपने प्लेज को, अपनी शपथ को पूरा करें, आधा अधूरा नहीं, लेकिन सब्सटेंशियली सब मिलके एक साथ जुड़ के इसको पूरा करेंगे। At the stroke of midnight hour, रात के 12 बजे जब पूरी दुनिया सो रही है, तो इंडिया, एक नया इंडिया का जन्म हो रहा है जो जिंदगी और आजादी से भरपूर है। A moment comes which comes but very rarely in history, when we step out from the old to new, when age ends, when the soul of a nation long suppressed finds utterance. एक लम्हा आता है, एक पल आता है हिस्ट्री में, कभी-कभी ही ये पल आता है जब हम पुराने से नए दुनिया में बढ़ते हैं, जब एक एज का खत्म होता है, ठीक है, जब एक एज खत्म होती है, जब एक युग खत्म होता है, दूसरा युग शुरू होता है, जब देश की आत्मा जिसको पूरे टाइम से दबा के रखा गया था उसको आवाज मिलती है, उसमें नया जोश आता है। It is fitting that at this solemn moment we take the pledge of dedication to the service of India and her people and to the still larger cause of humanity. ये बात इस सिचुएशन में फिट करती है कि इस पल हम लोग शपथ लेते हैं कि हम लोग दुनिया, हम इंडिया के की सेवा करेंगे, इंडिया के लोगों की सेवा करेंगे और इससे भी बढ़कर हम मानवता की सेवा करेंगे। Freedom and power bring responsibility. हम आजाद हो गए हैं, हमें पावर मिली है, लेकिन हमें इसके साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मिली है।
The responsibility rest upon this constituent assembly, a sovereign body representing the sovereign people of India. और ये ज़िम्मेदारी मिली है इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को। एक सोवरन बॉडी, सोवरन, सोवरन का मतलब होता है जिसका किसी दूसरे देश पे कोई कब्जा ना हो, यानी हमारी सोवरन असेंबली इंडिपेंडेंट थी, इंडियंस की थी, किसी भी दूसरे देश का उसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं था। Before the birth of freedom we have endured all pains of labour and hearts are heavy with the memory of this sorrow. हमारी आज़ादी के जन्म से पहले हमने कई दुख सहे हैं, हमारे दिल जो है वो भरे हुए हैं दुखों से। आज भी बहुत से लोगों के दिल में इस तरह के दुख हैं, लेकिन पास्ट दूर जा चुका है, खत्म हो चुका है और हमारे सामने हमारा उज्जवल भविष्य है, एक ऐसा भविष्य जो हम अपने सामने देख रहे हैं। The future is not one of ease or resting but of incessant striving that we may fulfil the pledges we have so often taken. Future जो है वो इतना आसान नहीं है, लेकिन फ्यूचर में हमें स्ट्रगल करना होगा लगातार उन कस्मों को निभाने के लिए जो हम लगातार लेते रहते हैं, और एक ऐसी कसम भी जो हम आज लेने वाले हैं। The service of India means the service of millions who suffer. India की सेवा करने का मतलब है इंडिया में उन लाखों लोगों, लोगों की सेवा करना जिनको दुख है, जिनको किसी न किसी तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। It means the ending of poverty and ignorance. हम अपने देश में गरीबी को, अज्ञानता को दूर करेंगे, डिजीजेस को, इनइक्वालिटी को दूर करेंगे। The ambition of greatest man of our generation has been to wipe every tear from every eye. जो दुनिया का, हमारी जनरेशन का सबसे ग्रेटेस्ट आदमी है, उसका एक ही सपना है कि हर आँख से दुख के हर आँसू को मिटाना, पोंछना। That may be beyond us, but as long as there are tears and suffering, as long as our work will not be over. ये शायद हमारी पहुँच से बहुत दूर है, हर किसी के दुख को दूर करना, लेकिन फिर भी जब तक सबके दुख दर्द और आँसू मिट नहीं जाते तब तक हमारा काम पूरा नहीं होगा। बहुत ही अच्छा ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच दिया था हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। फिलोसॉफी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में क्या लिखा है, वो वैल्यूज जिन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को इंस्पायर किया, हमारे फ्रीडम स्ट्रगल को गाइड किया, ठीक है, वो सेम थे। उन्होंने इंडिया की डेमोक्रेसी को, इंडियन डेमोक्रेसी को एक फाउंडेशन स्टोन दिया। इन्हीं वैल्यूज के बारे में preamble of the Indian constitution में भी लिखा गया है। मैंने आपको प्रियम्बल क्या होता है ये पहले बताया। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल्स हैं उनका क्या मत-, मतलब है उसके बारे में हमारा प्रियम्बल हमें बताता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक शॉर्ट स्टेटमेंट के साथ शुरू होता है जिसमें उसकी बेसिक वैल्यूज के बारे में बताया जाता है। इसी शॉर्ट स्टेटमेंट को प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया है।
अमेरिकन मॉडल से इंस्पिरेशन लेते हुए, उस वक्त की ज़्यादातर कंट्री से इंस्पिरेशन लेते हुए हमने भी अपना एक प्रियम्बल चूज किया है। जैसे कि यहाँ पे ये जो है we the people of United States in order to form a more perfect nation, ये यूनाइटेड स्टेट्स का प्रियम्बल है। ये जो है ये साउथ अफ्रीका का प्रियम्बल है। तो इस तरह के इन इन प्रियम्बल से हमने एग्जाम्पल्स लेते हुए अपना भी एक प्रियम्बल ड्राफ्ट किया। चलिए पढ़ते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल क्या कहता है और हर एक मीनिंग को संभल समझते हैं। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है वो एक पोयम की तरह है। इसमें वो फिलोसफी है जिस पे हमारा पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है। ठीक है, ये एक स्टैंडर्ड एस्टेब्लिश करता है कि किसी भी लॉ को कैसे समझा जाए, कैसे एग्जामिन किया जाए, गवर्नमेंट का काम क्या होना चाहिए, गुड और बैड को किस तरीके से समझा जाए, ये सारा प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन से समझ में आता है। ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की सोल है, आत्मा है। देखिए, we the people of India having solemnly resolved to constitution India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure all its citizens. हम जो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन हैं, हम इंडिया को एक sovereign, socialist, secular, democratic republic के तौर पे देखना चाहते हैं और हम अपने देश के हर बंदे को प्रोटेक्शन प्रोवाइड, सिक्योरिटी प्रोवाइड करना चाहते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें हर एक वर्ड का अपना मीनिंग है। We the people of India का मतलब क्या है कि इंडिया का पीपल, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इंडिया के लोगों ने बनाया है, इंडिया के लोगों के लिए ही बनाया गया है। ठीक है, सोवरन का मतलब है कि हमारे ऊपर किसी का एक्सटर्नल कंट्रोल नहीं है। सोशलिस्ट का मतलब है कि जो वेल्थ है, जो हमारे देश का पैसा है, वो सोसाइटी इक्वली शेयर करेगी। ठीक है, सेक्युलर का मतलब है हर धर्म को बराबर देखा जाएगा। डेमोक्रेटिक का मतलब है देश में पॉलिटिकल राइट्स सबके लिए बराबर होंगे और हम वोट डाल के अपना नेता चुनेंगे। रिपब्लिक का मतलब है जो हैंड ऑफ द स्टेट है, यानी हमारा जो सबसे बड़ा हेड होगा स्टेट का, वो डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड होगा, डायनेस्टिकली इलेक्टेड नहीं होगा। ठीक है, आगे क्या कहता है, justice social, economic and political. Socially, economically और पॉलिटिकली सबको इंसाफ मिले, सबको आजादी हो अपने विचारों की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की, सबको आजादी हो, सबको बराबर मौके मिले, सबका स्टेटस बराबर हो। फ्रेटर्निटी, इंडिया की जो एकता और अखंडता है, इंडिया की जो रिस्पेक्ट है, उसको बनाए रखने के लिए हम सब प्रयास करेंगे। In our constituent assembly the twenty sixth day of November 1949 do hereby adopt an act and give to ourselves the constitution. आज 26 नवंबर 1949 को हम खुद को ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं और खुद को ही गिफ्ट करते हैं। ये हमारा प्रियम्बल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। This is the preamble of the Indian constitution. ठीक है, देखिए आगे क्या बताया इन्होंने।
इंस्टीट्यूशनल डिज़ाइन के बारे में बताएँ। इंडिया में अलग अलग इंस्टीट्यूशंस है जो इंडिया को चलाते हैं, जैसे हमारी कोर्ट्स का सिस्टम है, हमारी लेजिस्लेटिव असेंबलीज का सिस्टम है, तो इंस्टीट्यूशनल डिज़ाइन को पढ़ेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सिर्फ एक स्टेटमेंट नहीं है वैल्यूज और फिलोसफी की। कॉन्स्टिट्यूशन में इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स के बारे में बताया जाता है कि इंडिया में कौन कौन सी इंस्टीट्यूशंस होंगे, कौन कौन सी संस्थाएँ होंगी, उनका क्या काम होगा, वो किस तरीके से काम करेंगी, ये भी बताया गया है। ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्यूमेंट में, कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट में इन अरेंजमेंट्स के बारे में डिटेल में बताया गया है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन काफी लंबा और काफी डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है, लार्जेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वर्ल्ड का हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। इसीलिए इसको लगातार अमेंड करते रहने की जरूरत होती है, इसमें लगातार सुधार करते रहने की जरूरत होती है। जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया उनका मानना था कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन भारत के लोगों की बदलती हुई एस्पिरेशन और इंडिया की बदलते हुए समाज के साथ खुद को इवॉल्व करे। वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को एक सेक्रेट, स्टैटिक, अनअल्टरेबल लॉ नहीं बनाना चाहते थे, यानी वो इसको फ्लेक्सिबल बनाना चाहते थे। देखिए इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन किस तरीके से काम करता है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड भी है और फ्लेक्सिबल भी है। रिजिड कैसे है कि इंडिया की कुछ वैल्यूज को, जैसे इंडिया एक डेमोक्रेसी है, इंडिया एक रिपब्लिक है, इंडिया सोवरेन कंट्री है, इन चीज़ों को नहीं बदला जा सकता हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। लेकिन बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस भी हैं जिनको चेंज किया जा सकता है, नए कॉन्स्टिट्यूशन को, नए प्रोविजंस को लागू किया जा सकता है, पुरानों को हटाया जा सकता है या फिर कुछ चेंजेस भी किए जा सकते हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस भी किए गए हैं कि टाइम टू टाइम हमारे लीडर्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस भी कर सकते हैं। इन चेंजेस को कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स कहा जाता है, सुधार कहा जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसने इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स की हैं, बहुत ही लीगल लैंग्वेज में, बहुत ही साफ-साफ भाषा में समझाया गया है कि कानून किस तरीके से बनाया जाएगा, कानून को किस तरीके से एडॉप्ट किया जाएगा, क्या-क्या प्रोसीजर्स होंगे, किसके पास क्या पावर होगी, ये चीज क्लियरली बताई गई है। अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन को पहली बार पढ़ें तो काफी डिफिकल्ट है इसको समझना, लेकिन फिर भी इसके इंस्टीट्यूशनल डिजाइन को समझना ज्यादा मुश्किल नहीं है। हमारे किसी भी देश के कॉन्स्टिट्यूशन की तरह इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में भी हर चीज के लिए एक प्रोसीजर बनाया गया है। जैसे कि देश के लीडर्स को चूज करने के लिए एक प्रोसीजर है, किसके पास कितनी पावर है, किस कौन सा कौन बंदा कि, क्या डिसीजन ले सकता है, इसको लेके प्रोसीजर किया गया है। इसके अलावा गवर्नमेंट के ऊपर लिमिट्स लगाता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। गवर्नमेंट जो चाहे वो नहीं कर सकती, गवर्नमेंट भी आंसरेबल टू द पीपल है। ठीक है, हमारे देश के लोगों को कुछ राइट्स दिए गए हैं, गवर्नमेंट उनसे उन राइट्स को नहीं छीन सकती। ठीक है, जो बाकी आगे आने आने वाले तीन चैप्टर्स हैं इस बुक के, वो three aspects of working of Indian constitution Indian constitution का जो मेन तीन एस्पेक्ट्स हैं, जैसे जुडिशरी है, ठीक है लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव है, उन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे आने वाले चैप्टर्स में। हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ मेन प्रोविजंस के बारे में पढ़ेंगे, किस तरीके से हमारी डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स काम करती है उस बारे में पढ़ेंगे। लेकिन इस बुक में हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के इंस्टीट्यूशनल डिज़ाइन को पूरे तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया गया है। आगे आने वाले सालों में आप जिन टेक्स्ट बुक्स को पढ़ेंगे, उनसे आपको इंडिया के constitutional design के बारे में और भी कई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो स्टूडेंट्स, ये था आपका chapter constitutional design. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट में अपने व्यूज़ देना मत भूलिएगा। इसके अलावा अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें BrijBala Education यूट्यूब चैनल को और दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन पहुंचे आपकी डिवाइस तक। Thank you everyone.